तो NVS catering supervisor और EMRS catering assistant के एग्जाम की तैयारी के लिए आपका एमसीक्यू के सीरीज का पार्ट टू आपके सामने है और जल्दी से इस एग्जाम की आप तैयारी कर लीजिए, क्योंकि जो है 2024 में इसका नोटिफिकेशन, दोनों के एग्जाम के नोटिफिकेशन आने की पूरी संभावना है। तो चलिए एमसीक्यू सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है आपके सामने, bruschetta and Italian antipasto typically includes. तो जो ब्रुशेटा है वो टिपिकली उसमें क्या जाता है? तो ऑप्शन ए दिया हुआ है, इसमें दिया हुआ है grilled bread with garlic and olive oil, तो इसमें garlic and olive oil use होता है। दूसरा ऑप्शन दिया है deep fried sea food and vegetables. C option दिया है skewered and grilled meat with peanut sauce. Option D दिया हुआ है stuffed grape leaves with rice and herbs. तो जो इसका करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन ए है, इसमें सामने आपको दिख रहा है grilled bread with garlic and olive oil. तो ये इसकी फोटो भी आपको सामने नजर आ रही है। तो ब्रुशेता हमको समझना होगा कि एक इटालियन एपेटाइजर है और इसको एंटीपास्तो भी एपेटाइजर को इटालियन में बोलते हैं। बनता किससे है? ब्रेड को जो है इसमें ऑलिव ऑयल और गार्लिक को रब करते हैं और उसको ग्रिल करते हैं। उसके साथ में उसमें कई टॉपिंग्स जाती हैं, जैसे डाइस टोमेटो है, फ्रेश बेसिल है, ऑलिव ऑयल है और चीज़ भी कई बार इसमें टॉपिंग की तरह जाता है। ये स्टार्टर है या स्टार्टर को ही हम जो है इटालियन में एंटीपास्तो का नाम दिया गया है। क्वेश्चन टू है, व्हाट इज लज्जत ताम। अब ये रीजनल कुजीन की बात हो रही है। ऑप्शन दिए हुए हैं A a traditional Awadhi dessert, option B an aromatic potli masala, option C a type of Indian flat bread and option D a popular South Indian curry. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है एन एरोमेटिक पोटली मसाला। तो ये ऑप्शन बी सही है, एन एरोमेटिक पोटली मसाला। तो लज्जत ताम जो है पोटली मसाला है, जिसको कि बुके गार्नी भी आप बोल सकते हो इंडियन। इसमें जो है करीब दो दर्जन से ऊपर मसाले होते हैं और ये अवधी कुजीन का पार्ट है। अवधी कुजीन में कई डिशेज हैं, फेमस डिशेज हैं, उसमें ये लज्जत ताम मसाला यूज होता है, जैसे कि निहारी है, कबाब्स हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ पाया है, इसमें ये लज्जत ताम यूज होता है। इंपॉर्टेंट जो इसमें देखे जाए तो जो गरम मसाला में स्पाइसेस होते हैं वो, और सैंडलवुड है, रोज पेटल पाउडर है, मखाना है, केवड़ा वाटर है, इस तरह इस तरीके से स्पेशलाइज पाउडर यूज होते हैं। और ये हमारा लखनवी कुजीन का, या हम बोल सकते हैं अवधी कुजीन का एक इंपॉर्टेंट मसाला है। अलग नाम है इसलिए इसको पूछा जा सकता है। जो क्वेश्चन नंबर थ्री आपको दिख रहा है वो है which type of wheat is primarily used for making pasta. तो पास्ता बनाने के लिए कौन कौन सा वीट, कौन सा टाइप का वीट यूज होता है? तो ऑप्शन ए दिया है, ये है Triticum vulgare and option B is Triticum compactum, option C दिया हुआ है ट्रिटिकम डुरम एंड ऑप्शन डी दिया है ट्रिटिकम ब्रेडिकस। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन हम देख रहे हैं स्क्रीन पे, वो है ऑप्शन सी ट्रिटिकम दुरम, या जिसको सिंपली जो है डुरम वीट पास्ता भी कहा जाता है। तो डुरम वीट जो है एक वीट की वैरायटी है, इसको स्प्रिंग वीट भी कहते हैं, जिससे कि नॉर्मली जो है सेमोलिना बनाई जाती है या फिर पास्ता बनाया जाता है, और इसको अगर फाइनर फ्लावर बनाया जाता है तो उससे जो है ब्रेड या पिज़्ज़ा डो भी बनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर जो दिख रहा है, what is a couche in bread proving. तो ब्रेड प्रूविंग में काउश क्या होता है? C O U C H E, spelling देख लीजिएगा, C O U C H E. तो इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं A proving container, option B दिया हुआ है proving tray tray option C दिया हुआ है proving cabinet and option D दिया हुआ है प्रूविंग क्लोथ। तो इसका करेक्ट आंसर देखते हैं हम क्या होना चाहिए। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, करेक्ट आंसर है प्रूविंग क्लोथ। तो ये इसकी हम फोटो देख रहे हैं, ये सामने ये जो है प्रूविंग क्लोथ होता है। तो ये जो है बेकर्स काउच जो है एक हाई क्वालिटी का professional grade 100% flax linen होता है, जो कि नेचुरल होता है, उसमें अनट्रीटेड और अनब्लीच्ड होता है। तो ये जो है डो को सपोर्ट करता है और डो को जो है प्रूफिंग के दौरान ये इस क्लोथ में रखा जाता है। ड्यूरेबल होता है, लाइट होता है, फ्लेक्सिबल होता है और this is the best material to proof bread. Bread को प्रूफ करने के लिए, प्रूफ मतलब ब्रेड को जब इसमें यीस्ट मल की मिला के एक डो बनाया जाता है तो कुछ समय के लिए उसको रखा जाता है। तो वो जो टाइम पीरियड होता है जब ब्रेड को डो को जब रखा जाता है ब्रेड बनाते समय, तब उसमें फर्मेंटेशन होती है, तो उस टाइम पीरियड को प्रूविंग कहा जाता है। तो ऑप्शन डी है प्रूविंग क्लोथ, ये एक सही ऑप्शन है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव आप देख रहे हैं, a chef is inspecting a cut of meat and notices that it is stiff and rigid, what is the likely condition of the meat. मतलब एक शेफ है, उन्होंने मीट को इंस्पेक्ट किया है, उसमें देखा है कि वो स्टिफ और रिजिड हो गया है, तो सबसे लाइकली कंडीशन क्या है इसमें? तो ऑप्शन दिया है A it is halal meat, option B it is kosher meat, option C it is experiencing rigor mortis and option D it is spoiled. तो जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है वो आंसर सी है, it is experiencing rigor mortis. ये आंसर आंसर आप देख पा रहे हैं। तो रिगर मॉर्टिस एक जो है पोस्टमार्टम कंडीशन होती है जिसमें कि एनिमल की डेथ के बाद जो उसकी मसल्स हैं वो स्टिफ हो जाती हैं, रिजिड हो जाती हैं, और इसका जो कारण है वो ऑक्सीजन का डिप्लीशन है, एनर्जी सोर्सेज का डिप्लीशन है, जिससे कि टिश्यूज जो हैं, जो मीट के जो टिश्यूज हैं, मसल्स हैं, वो रिजिड हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, what is the purpose of searing in cooking. Cooking में जो है सीयरिंग, ये वर्ड आप याद रखिएगा, इसको पूछा जा सकता है, इसका क्या पर्पस है कुकिंग में। तो ऑप्शन ए दिया हुआ है extracting flavour by soaking in liquid, option B दिया हुआ है softening organic solids in heated water, option C दिया है coating meat with bread crumbs for browning, and option D दिया हुआ है browning the surface of food at high temperature to form a crust. तो ये जो है ऑप्शन डी एक सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट मुझे लग रहा है। जी हाँ, ऑप्शन डी है browning the surface of food at high temperature to form a crust. तो सीयरिंग क्या है, इस फोटो देख लीजिए, ये इस तरीके से सीयरिंग की फोटो से आपको थोड़ा समझ में आएगा।
ये कुकिंग टेक्निक है जिसमें कि जो खाना है उसको क्विकली कुक किया जाता है। नॉर्मली जो है इसमें हाई हीट का यूज किया जाता है और नॉर्मली इसमें ऑयल यूज किया जाता है। रोस्टिंग पैन रोस्टिंग नॉर्मली होती है, जिससे कि क्या होता है कि जो मीट है, मीट में जो है एक ब्राउन क्रस्ट पैदा होती है और उसका फ्लेवर भी एनहांस होता है, क्योंकि हम उसको हाई फ्लेम में पका रहे हैं तो वहाँ पे कैरामलाइजेशन भी होता है। जो नेचुरल शुगर्स प्रेजेंट होती हैं, शुगर जो मीट में शुगर और प्रोटीन जो होता है उससे एक प्रोसेस होता है जिसको कैरामलाइजेशन होते हैं, जिससे कलर चेंज होता है, ब्राउन क्रस्ट आता है और उसका फ्लेवर भी कैरामलाइज्ड फ्लेवर आता है। जो जूसेस होते हैं मीट में वो भी लॉक हो जाते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट टर्म है सीयरिंग, याद रखिएगा। सेवंथ क्वेश्चन है what is aioli. Aioli क्या होता है? ए ऑप्शन दिया है type of pasta, option B दिया है a French sauce made with garlic and olive oil, option C दिया हुआ है Spanish potato dish and option D is a type of French soup made with leeks and turnips. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option B, a French sauce made with garlic and olive oil. देखते हैं, हाँ बिल्कुल सही है, option B a French sauce made with garlic and olive oil. तो ऑयली जो है आपका मेडिटेरियन सॉस है जिसमें कि जो कि गार्लिक को क्रश करते हैं ऑलिव ऑयल के साथ में, उसको मिलाते हैं, एक तरीके से ये इमल्शन है। और कई बार इसमें एग योक भी डाला जाता है। कई बुक्स में जो है और कई रेस्टोरेंट्स में मेयोनीज में जब हम गार्लिक मिला देते हैं, क्रश गार्लिक, तो बन जाती है आयोली। बट जो क्लासिकल रेसिपी है उसमें गार्लिक को क्रश करते हैं, उसको ऑलिव ऑयल के साथ में मिलाते हैं, तो it's a type of emulsion. So option B is correct answer. ये आप सक, देख सकते हैं फोटो में। क्वेश्चन नंबर एट आपको दिख रहा है, what is the characteristic feature of goujons cut in fish. जो गुजॉन्स है फिश में उसकी क्या करेक्टरिस्टिक है, देखते हैं क्या बोलता है ऑप्शंस। ऑप्शन ए दिया है small portions of fillet with skin left on, option B है a folded fillet of fish, option C is diamond shaped pieces of fish, option D is long thin stripes coated in bread crumbs. तो ये मुझे ऑप्शन डी जो है ये करेक्ट लग रहा है, देखते हैं सही है कि नहीं, बिल्कुल सही है। Option D long thin strips coated in bread crumbs. तो जो गुजॉन्स हैं ये देखते हैं हम इसको फोटो में देख लीजिए, फोटो से क्लियर हो जाती हैं चीजें। इसका नॉर्मल जो साइज होता है एट सेंटीमीटर बाय वन सेंटीमीटर होता है और जो फिश को जो है लंबे में इसको कट किया जाता है और थिन स्ट्राइप्स और फिले को आप बोल सकते हैं, फिले को जो है लॉन्ग स्ट्राइप्स में, थिन स्ट्राइप्स में काटा जाता है। और गुजॉन्स का जो मतलब फ्रेंच में होता है वो होता है लिटिल स्टिक्स, है ना, याद रखिएगा लिटिल स्टिक्स। और इसको यूजुअली जो है ब्रेड क्रम्स में, इन लिटिल स्टिक्स को ब्रेड क्रम्स में कोट किया जाता है और उसके बाद उसको गोल्डन ब्राउन कलर जो गोल्डन ब्राउन होने तक उसको क्रिस्पी फ्राई किया जाता है। क्वेश्चन नाइन आपको दिख रहा है, वो है आपका scrambled egg is known as. Scrambled egg को और क्या जा, कहा जाता है? ए दिया हुआ है ऑप्शन ऊप्स एंड ककोट, ऑप्शन बी दिया है bavarois, and option C is quiche, option D is oeufs brûlés. तो इसका करेक्ट ऑप्शन हम देखते हैं वो है ऑप्शन डी ऊप्स ब्रूलिस। ये आपको पिक्चर में दिख रहा है, ये स्क्रम्बल्ड एग को फ्रेंच में कहा जाता है। इसका फ्रेंच में एग्जैक्टली जो है मतलब होता है स्क्रम्बल्ड एग। इन एग्स को बीट किया जाता है और उसको जेंटली पैन में कुक किया जाता है बटर और क्रीम के साथ में, तो उसको बोलते हैं हम ऊप्स ब्रूलिस। बाकी जो टर्म है ऊप्स एंड ककोट, इसका मतलब जो होता है एग्स इन पॉट, जो लिटरल मतलब होता है ऊप्स एंड ककोट का होता है एग्स इन पॉट, मतलब जो एग्स होते हैं उनको एक इंडिविजुअल रैमकिन डिश होती है जो कि आपकी heat proof bake proof dish dishes होती हैं, छोटे छोटे बर्तन होते हैं, उसमें जो है अंडा उसके साथ में अदर इंग्रेडिएंट्स जैसे क्रीम है, चीज़ है, हर्ब्स, जो भी उसमें इंग्रेडिएंट डालना है उनके साथ उसको अवन में कुक किया जाता है, है ना। ज़्यादा कुक नहीं किया जाता, मतलब जो एग योक है वो उसमें रनी होना चाहिए, ज़्यादा कुक नहीं होना चाहिए, ओवर कुक, तो उसको ऊफ्स एंड ककोट कहा जाता है। बवारोइस जो है ये आपका क्रीमी डिजर्ट होती है और ये एक तरीके से बोल सकते हैं फ्लेवर्ड कस्टर्ड और प्यूरी वगैरह होती हैं। कई बार इसमें विप्ड क्रीम भी डाली जाती है और इसको मोल्ड में सेट करके इसको सर्व किया जाता है। कीश जो है वो आपकी सेवरी टार्ट होती है और ऑप्शन डी तो हमने डिस्कस कर ही लिया है, उस ब्रूलेस जो है आपका स्क्रम्बल्ड एग होता है। क्वेश्चन नंबर टेन है, very important. According to FSSAI guideline what is the minimum percentage of whole wheat flour required to be used in whole wheat bread by bakeries. Question को फिर से समझ लेते हैं, मतलब मिनिमम परसेंटेज पूछा है ऑफ होल व्हीट, इस वर्ड को अंडरलाइन कर लीजिए, whole wheat flour required to be used in the whole wheat bread, मतलब होल व्हीट फ्लावर कितना लगेगा आपका होल व्हीट व्हीट ब्रेड में, उसका परसेंटेज पूछा गया। तो इसमें दिया है ऑप्शन ए, कम से कम जो है fifty percent whole wheat flour होना चाहिए एक होल व्हीट ब्रेड में। ऑप्शन बी दिया है एटलीस्ट सिक्सटी परसेंट होना चाहिए। ऑप्शन सी दिया हुआ है at least seventy five percent whole wheat flour होना चाहिए। ऑप्शन डी दिया हुआ है at least thirty at least ninety percent whole wheat flour होना चाहिए। तो इसका डायरेक्ट हम गेस वर्क ना करते हुए आंसर सही देख लेते हैं। At least seventy five percent whole wheat flour जो है हमारी होल व्हीट ब्रेड में होना चाहिए। तो जो है ये एफएसएसएआई की गाइडलाइन है भैया, मेरे मन से कुछ भी नहीं है, ये एफएसएसएआई का ये आप देख रहे हैं, इसका मैं ये रेफरेंस भी दे देता हूँ। फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड जो है लेबलिंग एंड डिस्प्ले रेगुलेशन 2020 ये कहता है, ये स्क्रीन पे आप देख रहे हैं होल व्हीट जो ब्रेड है और उसमें जो है होल व्हीट फ्लावर जो है आटा कम से कम इसमें एटलीस्ट 75% होना चाहिए। Whole wheat flour should be at least 75%।
और भी कई चीज़ें दी हुई हैं, बहुत सारी चीज़ें दी हुई हैं, ये चार चीज़ इंपॉर्टेंट है इसलिए ली गई हैं। व्हीट ब्रेड और ब्राउन ब्रेड में कितना होल व्हीट फ्लावर होना चाहिए, जहाँ पैकेट में लिखा रहता है होल व्हीट ब्रेड या ब्राउन ब्रेड, तो उसमें कितना होल व्हीट फ्लावर होना चाहिए, कम से कम 50% होल व्हीट फ्लावर इसमें होना चाहिए। तो इस चीज़ को आप रट के मार चले जाइए। वहीं जो है मल्टीग्रेन ब्रेड की बात करते हैं तो उसमें जो है minimum 20% should be grains other than wheat, तो वीट के अलावा 20% अदर ग्रेन्स होना चाहिए मल्टीग्रेन ब्रेड में।
For the preparation of government jobs exams in hospitality like NVS Catering Supervisor exam and Eklavya Model Residential School Catering Assistant exam. Download the app Hospitality Education and purchase the course NVS Catering Supervisor EMRS Catering Assistant at a very reasonable price. You can learn at your own pace by attending the live classes or watching it as recorded lecture later as per convenience. You can also study precisely made notes as per the syllabus and past exams. There is vast selection of multiple choice questions available to attempt on different topics. You can evaluate your MCQ score every time. Also, find explanations of the multiple choice questions. There is also many sample question papers available for your exam practice. You can use the app both in mobile or laptop in a web mode. Download the app Hospitality Education now from Google Play Store and learn from the experienced faculty with very easy learning techniques and has experience as NVS Catering Assistant, teaching profile, hospitality industry experience and administrative experience.
Question number 11 आपको दिख रहा है, LPG is a mixture of which gases. Option A दिया हुआ है methane and hydrogen, option B दिया हुआ है propane and ethane, option C is butane and methane and option D is butane and propane. तो इसका करेक्ट आंसर देखते हैं, वो है आपका option D butane and propane. तो जो ये क्वेश्चन जो है ये कैटेगरी इसकी है फ्यूल्स, और फ्यूल्स से बहुत सारे क्वेश्चंस पहले बन चुके हैं, हर साल एक दो एक दो करके क्वेश्चन मिनिमम पूछे गए हैं, कई साल तीन तीन क्वेश्चन भी पूछे गए हैं फ्यूल टॉपिक से। तो जो आपका एलपीजी है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम, पेट्रोलियम गैस इसको कहा जाता है। इसमें जो प्राइमरी मिक्सचर होती है आपकी प्रोपेन और ब्यूटेन गैसेस जो होती हैं, और ये जो है कुकिंग, कुकिंग इक्विपमेंट्स हैं, व्हीकल्स हैं, इन सब के लिए इसको यूज किया जाता है और ये इजीली लिक्विफाइड हो जाती है अंडर मॉडरेट प्रेशर। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक फ्यूल्स याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 12 है, this cuisine has combination of sweet, salty, spicy flavours and has a wide selection of vegetarian dishes like undhiyu and ढेबरा। तो ये लोकल कुजीन लग रही है हमारी, जो है रीजनल कुजीन लग रही है इंडिया की। तो इस तरीके से क्वेश्चन आप समझ सकते हैं कि ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दो तीन जो है आपके की इंग्रेडिएंट्स दिए जाएंगे और उसके साथ में जो है आपको एक दो मेन डिश दे दी जाएंगी, आपको गेस करना है कि वो कौन सी कुजीन है। ये गोवन कुजीन का क्वेश्चन पिछली बार इस, ऐसे ही पूछा गया था। तो ऑप्शन ए दिया हुआ है हरियाणा कुजीन, ऑप्शन बी दिया हुआ है पंजाबी, ऑप्शन सी दिया हुआ है Gujarati and option D is Andhra cuisine. तो ये आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका कुजीन्स में, जो रीजनल कुजीन्स हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो देखते हैं हम क्या है, वो है गुजराती कुजीन। इसमें जो चीज़ें हैं, क्योंकि शुगर का यूज होता है, है ना, और ये दो दो डिश हैं, इससे आप कुजीन को पहचान सकते हैं। तो जो पहला आपको दिखाई दे रहा है वो है आपका उम्बादियू। उम्बादियू क्या होता है, राजे जो गुजरात की जो है ये ट्रेडिशनल डिश है और पॉपुलर जो है ये विंटर सीजन में बहुत ज़्यादा होती है। इसमें जो है मिक्स वेजिटेबल हैं और इनको जो है एक गड्ढा किया जाता है, उसमें इस तरीके से पॉट होता है, मिट्टी का बर्तन होता है, उसमें ये सब वेजिटेबल्स डाली जाती हैं मसालों के साथ में और उसको कवर करके हॉट चारकोल उसके ऊपर डाल देते हैं और इसको कुक करते हैं। ये स्लो कुक्ड डिशेज है उम्बादियू। और दूसरी जो टी डिश है वो है आपकी ढेबरा। ढेबरा जो है ये आपकी गुजराती ब्रेड है जो कि मिलेट फ्लावर से यूजुअली जो इसमें पर्ल मिलेट फ्लावर जो है जिसको हम बाजरा कहते हैं उससे ये बनती है। बहुत सारी इसमें चीज़ें मिलाई जा सकती हैं, जैसे कि आपका प्याज है या मेथी है, इससे भी ये ढेबरा, मेथी ढेबरा बन सकता है। अगला क्वेश्चन है थर्टीन नंबर पे, what defines pomodoro in Italian cuisine. तो पोमोदोरो वर्ड याद रखिएगा, क्या पोमोदोरो मतलब क्या होता है इटालियन कुजीन में। ए दिया हुआ है tomato based pasta sauce, B दिया हुआ है क्रीमी टोमेटो सूप, सी दिया हुआ है tomato flavoured risotto and option D is baked tomato dish. तो इसका सही उत्तर है वो है option A, tomato based pasta sauce. इस तरीके से ये दिखता है। तो ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, ये सिंपल टोमेटो सॉस है हमारे इटालियन कुजीन में, जो कि राइप टोमेटोज से बनता है, जिसमें कि ऑलिव ऑयल्स और इसके साथ में गार्लिक और बेसल इसमें ऐड किया जाता है। और ये पिज़्ज़ा के लिए भी यूज हो सकता है, अदर रेसिपीज के लिए, पास्ता वगैरह के लिए यूज हो सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, which position in the kitchen brigade is responsible for preparing cold dishes, salads and appetizers. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। ए दिया हुआ है ऑन्ट्रेमेथियर, ऑप्शन बी दिया हुआ है गार्डेमांजर, ऑप्शन सी दिया है saucier and option D is poissonnier. तो इसका सही आंसर है वो है गार्डे मांजर। ठीक है, याद रखिएगा गार्डे मांजर जो शेफ होता है वो ये सारी चीजें हैं, जैसे कोल्ड डिशेज हैं, सैलेड्स हैं, एपेटाइजर्स बनाते हैं। ऑप्शन ए को देख लेना आप, ऑन्ट्रेमेथियर जो है वो ऑन्ट्रेमेथ्स मतलब मेन कोर्स डिशेज बनाता है, सॉसियर जो है वो सॉस बनाता है, पॉइजनर जो है पॉइजन नहीं बनाता, याद रखना, पॉइजनर जो है फिश बनाता है, क्योंकि फिश को पॉइजन बोलते हैं ना, पॉइजनर मत समझ लेना कि पॉइजन बनाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, what is the Primary function of commercial immersion circulator. तो ये जो इंपॉर्टेंट टर्म यूज की गई है कमर्शियल इमर्शन सर्कुलेटर, इसका मतलब आपको समझना है। ऑप्शन ए दिया हुआ है मिक्सिंग इंग्रेडिएंट, बी दिया हुआ है ब्लेंडिंग स्मूथीज, ऑप्शन सी दिया हुआ है steaming vegetable and option D दिया हुआ है सू विड कुकिंग। तो इसका करेक्ट आंसर है option D sous vide cooking. इस तरीके से हमारा जो है कमर्शियल इमेंस इमर्शन सर्कुलेटर दिखाई देता है। ये जो आपको राइट साइड में दिख रहा है इसके, ये है हमारा कमर्शियल इमेंस सर्कुलेटर। ये, ये दिखाई दे रहा है, मैं इसको अंडरलाइन कर देता हूँ। अब ये करता क्या है भैया, क्या ये चीज है, ये किस बला का नाम है? तो जो कमर्शियल इमर्शन सर्कुलेटर होता है ये प्रोफेशनल किचन्स में यूज होता है, जिससे कि प्रिसाइज टेम्परेचर कंट्रोल हो सकता है सू विड कुकिंग में। याद रखिएगा सू विड कुकिंग जो है पूछी गई है दो बार, इंपॉर्टेंट है इसलिए। तो ये जो डिवाइस है ये पानी के अंदर जो है हीट को सर्कुलेट करता है, एक कंसिस्टेंट टेम्परेचर मेंटेन करता है, और जो शेफ हैं वो इसमें सू विड कुकिंग कर सकते हैं। सू विड कुकिंग क्या होता है? वैक्यूम सील्ड फूड होता है, पन्नी रहती है पॉलिथीन, उसके अंदर खाना डालते हैं, वैक्यूम सील्ड खाना होता है, उसको एक कांस्टेंट टेम्परेचर में एक्सटेंडेड पीरियड के लिए कुक किया जाता है, उसको सू विड कुकिंग बोला जाता है। Question number 16, the principal pigment present in the muscle cell of meat. Meat में कौन सा पिगमेंट यूज होता है? तो पिगमेंट से बहुत सारे क्वेश्चन यूज पूछे गए हैं कि टमाटर में कौन सा होता है। ये सामने जो क्वेश्चन है वो तो मीट के ऊपर है, बट पिगमेंट से बहुत सारे क्वेश्चन पहले भी पूछे गए हैं, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ए दिया हुआ है option chlorophyll, definitely no, myoglobin, carotenes and chlorophyll मैंने दो बार ऑप्शन दे दिया, ठीक है, एक ऑप्शन अलग कर लेंगे अपन। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है माय मायोग्लोबिन। मायोग्लोबिन जो है ये मीट में पाया जाता है। 16 नंबर का जो आंसर सही है। ये iron and oxygen binding protein होता है और ये जो हमारे मसल टिश्यूज में पाया जाता है और हीमोग्लोबिन से ये रिलेटेड होता है। क्वेश्चन नंबर 17 है, ऑल्सो नोन एज रीवेटिंग और सेकेंड स्टॉक। क्या चीज है जो रीवेटिंग या उसको जो है सेकेंड स्टॉक कहा जाता है? बहुत ही हॉट क्वेश्चन है ये, इसको पूछे जाने की संभावना बहुत ही प्रबल है इस साल। तो ऑप्शन ए दिया हुआ है सेकेंडरी फ्यूमेट, ऑप्शन बी दिया है न्यूट्रल स्टॉक, ऑप्शन सी दिया हुआ है रेमुलाज एंड ऑप्शन डी जो दिया है ये मनगढ़ंत है, मैंने खुद ही बनाया है, रीवेटिलाज ऐसा कुछ होता नहीं है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो रेमुलाज है। तो रेमुलाज जो है फ्रेंच कलिनरी टर्म है जिसका कि मतलब होता है कि सेकेंडरी स्टॉक बनाना या वीकर स्टॉक बनाना। अब ये बनता कैसे है, जो लेफ्ट एक बार हम जब स्टॉक बनाते हैं तो उसकी बोन्स बच जाती है, उसको दोबारा से सिमर किया जाता है। बस उसमें करते क्या है कि फ्रेश वेजिटेबल डाल देते हैं, इतनी कृपा कर देते हैं, तो उससे बनता है हमारा रेमुलाज या उसको सेकेंडरी स्टॉक या सेकेंड स्टॉक या रीवेटिंग भी कहा जाता है। तो ये जो है, ये लिक्विड जो है बहुत ज़्यादा कंसंट्रेटेड नहीं होता रेमुलाज से जो मिलता है, तो इसके लिए जो है ये बेस होता है आपके सूप, सॉसेज, स्ट्यूज या फिश के लिए इसको यूज किया जाता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ये स्ट्रांग नहीं होता है, वीक होता है। ये इसका आंसर आप देख रहे हैं रेमुलाज है। क्वेश्चन नंबर 18 दिया हुआ है, what is the term for a clear soup made from the strained broth and served as a starter. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और ऑप्शन से आपको समझ में आ जाएगा। A bisque, B chowder, C consomme and D minestrone. तो ये बहुत ही सिंपल इसका आंसर है, वो है ऑप्शन सी कंजोमे। ठीक है, इस तरीके से ये कंजोमे को आप याद रखिएगा। ये क्लियर सूप है जिसमें कि रिचली फ्लेवर्ड स्टॉक्स या ब्रॉथ से ये बनता है, इसको क्लैरिफाई किया जाता है। इसमें एग वाइट डालते हैं जिससे कि उसका जो फैट है या सेडिमेंट्स हैं वो निकल जाते हैं। तो consomme is a correct answer. Question number 19 is also a hot question. इसमें दिया हुआ which thickening agent involves mixing of the egg yolks and heavy cream. मतलब थिकनिंग एजेंट पूछा गया है जिसमें कि एग योक और हैवी क्रीम मिलाया जाता है। बहुत थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। ए दिया हुआ है ब्यूरेमैनी, बी दिया हुआ है स्लरी, ऑप्शन सी दिया हुआ है बटर, ऑप्शन डी दिया हुआ है लाइजन। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन डी जो कि है लाइजन। तो लाइजन जो है एक थिकनिंग एजेंट होता है जिसमें कि एग योक और हैवी क्रीम को मिक्स किया जाता है। और ये जो है हमारे फ्रेंच कुजीन में सॉसेज हैं, सूप्स हैं, उनको रिच करने के लिए, थिकन करने के लिए इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है उसको मिलाया जाता है और इससे जो है कोई स्ट्रॉन्ग फ्लेवर भी ऐड नहीं होता। ये आपको दिख रहा है अंडे में जो है थिक क्रीम, एग योक्स में जो है थिक क्रीम, हैवी क्रीम मिलाई जा रही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी is, ये आपके सामने दिख रहा है, what is the Thayir Soru also known as in Tamil cuisine. Thayir Soru को और क्या कहा जाता है? तो भैया तमिल कुजीन आ गया। हालांकि इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, बट रीजनल कुजीन से पिछली बार जो है बहुत सारे क्वेश्चन, मेरे ख्याल से चार क्वेश्चन, तीन या चार क्वेश्चन पूछे गए थे। तो जो है ऑप्शन दिया है कर्ड राइस, ऑप्शन बी दिया है लेमन राइस, ऑप्शन सी दिया हुआ है tamarind rice and option D is puliyodarai, puliyodarai. ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है कर्ड राइस। मतलब जो थयूर सोरू है उसका जो है <coughs> कर्ड राइस बोलते हैं, और टेक्निकली देखा जाए तो कर्ड राइस को तमिल में थयूर सोरी कहा, सोरू कहा जाता है। ये इस तरीके से हमारा कर्ड राइस है। सिंपल से नाम से ही समझ में आ रहा है कि राइस और जो यो-, योगर्ट है, कर्ड है, उसको मिक्स करते हैं, उसके बाद टेम्परिंग मार देते हैं। ऊपर से आपको दिख रहा है पिक्चर में करी लीव्स है, मस्टर्ड सीड्स है, ग्रीन चिलीज है और कई बार धनिया उसमें ठोक के डाल देते हैं। गर्मी बहुत होती है वहाँ पे, इसलिए इसको कर्ड राइस को खाना खाने के बाद थोड़ा सा ये लोग खाते हैं। कितना भी अमीर आदमी हो, गरीब आदमी हो, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है और तमिलनाडु है, वो कर्नाटक है, कर्ड राइस उसको खाना ही खाना है। और ये जो है आपको जो साउथ की कुजीन है, जैसे आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, केरल है, उड़ीसा है, ये सब चीज़ें आपके, अगर आप वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है उसको थोड़े से जो इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है उनके नाम आप याद कर लेंगे तो आप उनकी डिशेस को भी याद करने में आसानी होगी। उसमें भी कोई भी आपका जो है रॉकेट साइंस नहीं है। तो ये आपको बहुत ईजी होगा याद करने का कि अगर आप कुछ बेसिक इंग्रेडिएंट के वहाँ के मलयालम है, तेलुगु है, तमिल है, इसमें आप जो है कन्नड़ है, इसमें कुछ कुछ चीज़ें जो इंपॉर्टेंट हैं उनके नाम याद कर लेंगे तो आपको वो ईजी होगा।